nagpur का शीतकालीन अधिवेशन संपन्न होते ही शहर के नागरिकों ने इस अधिवेशन को लेकर अपनी अपनी प्रतिक्रिया दी है। आइए डालते एक नजर।
दर्शकों नमस्कार। हाल ही में nagpur में शीत सत्र अधिवेशन जो शुरू था पिछले एक सप्ताह से, आज वो अधिवेशन संपन्न हुआ है। आइए अब शहर की जनता की अपनी क्या राय है, नागरिकों की क्या प्रतिक्रियाएं हैं, ये हम जानने के लिए आज बर्डी के उस मार्केट में आए हुए जहां पे ये तमाम व्यापारी लोग हमारे साथ मौजूद है। सबसे पहले रुख करना चाहेंगे उन व्यापारियों की और उनसे जानना चाहेंगे। सर ये बताइए कि अधिवेशन तो संपन्न हुआ है, क्या कहना चाहोगे एक nagpur के नागरिक के तौर पर?
अधिवेशन जो संपन्न हुआ है, यहाँ पर जो मोर्चा था अभी 7 दिनों का, 7 दिनों से बिल्कुल ऐसा रोड पूरा जाम था कि हम लोग को व्यापार जो सुबह से 11 से शाम के 7 बजे तक के पूरा ब्रेक लग जाता था। उससे हमको बहुत धंधे में असर पड़ा है। और जो मोर्चा जो हुआ उनका भी कुछ न्याय हुए, यही हमारी प्रतिक्रिया है।
क्या कहना चाहोगे सर, नोटबंदी है, जीएसटी और तमाम बातें हैं।
बात ऐसी है भाई साहब कि जीएसटी और इसके कारण व्यापार को बहुत तकलीफ हुई है। व्यापार बिल्कुल नहीं के बराबर है। हमारा ये कहना है कि ये सब मुद्दों पे सरकार ने चर्चा करना चाहिए, इसका समाधान निकालना चाहिए ताकि पब्लिक को कुछ फ़ायदा हो। और ये हमारा कहना है कि ये कम से कम अधिवेशन 8 दिन का न होते हुए महीने भर का होना चाहिए और साल में 2 बार होना चाहिए, ताकि लोगों के आपके पास में समस्या ये कर सके और सब कुछ हो सके,
और लोगों की समस्या हल हुए।
समस्या हल हो। ये हमारा।
अधिवेशन 2 बार हुए तो, अधिवेशन 2 बार हुए तो लोगों की समस्या हुए। लोग इतनी आशा लगा के आते हैं और 8 दिन में अधिवेशन समाप्त हो जाता है तो उससे कोई जनता को न्याय मिलता नहीं है। यही हमारे से अनुरोध है कि भैया न्याय हो सभी के साथ।
बिल्कुल, तो आप थे शहर के कुछ ऐसे नागरिक जिन्होंने बखूबी और बेबाकी के साथ बात करते हुए ये कहा है कि व्यापार जो चौपट होने जा रहा था वो तो कुछ हद तक हुआ था, अधिवेशन के दौरान हुआ, नोटबंदी को लेकर हुआ, जीएसटी को लेकर हो रहा है, अभी भी हो रहा है, लेकिन ऐसे में अधिवेशन के दौरान जो आंदोलनकारी nagpur में आते हैं और विधानसभा के उम्र जो दस्तक देते हैं, उन आंदोलनकारियों को कम से कम न्याय मिले, उनकी मांगे जो है सरकार पूरी करे, तब कहीं जाकर nagpur में यह अधिवेशन सुचारू ढंग से हुआ है, लोगों को न्याय मिला है, ऐसा इनका मानना है। और बात करते समय इन लोगों ने एक बात हमसे ये भी कही है कि ये जो अधिवेशन है, शीत सत्र कालीन जो अधिवेशन होता है, ये महज एक सप्ताह के लिए, 5 दिन के लिए न होते हुए ये तकरीबन साल में 2 बार लिया जाए, जिसके चलते आज nagpur शहर हो या पूरा महाराष्ट्र का राज्य हो, हर क्षेत्र के लोगों में कई समस्याओं का अंबार लगा हुआ है। हर किसी की समस्या सबसे सामने में खड़ी है। ऐसे में सरकार इस ओर ध्यान दे और nagpur में जैसे जैसे ये अधिवेशन का दौर और भी ज़्यादा टाइमिंग में चलते रहेगा, वैसे वैसे जो आंदोलनकारी है, जो लोगों के सवाल है, ये सरकार छुड़ाने में सरकार को आसानी होगी। इसलिए ये जो समय है, ये समय एक निर्धारित एक समय की समय सीमा जो है वो बढ़ाना चाहिए और साल में 2 बार लेना चाहिए, ऐसे शहर के नागरिकों का कहना पड़ा है। अब देखना ये होगा कि आए दिन जो अधिवेशन जो हुआ है वो तो संपन्न हुआ है, नागरिकों का इसका कुछ खामियाजा भुगतना पड़ा, फिर भी शहर के नागरिकों ने बड़ा दिल करते हुए इसको मान भी लिया है, समझ भी लिया है, लेकिन उन आंदोलनकारियों को न्याय मिलता है कि नहीं ये भी एक देखना होगा, क्योंकि घोड़ा मैदान नज़दीक है, देखना होगा उन आंदोलनकारियों को न्याय मिलता है या नहीं। nagpur के बर्डी मार्केट से कैमरा पर्सन सुभाष के साथ संजय मीरे, INBCN news, Nagpur.